प्यारे दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Gyan Ruchi में। आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखना दोस्तों।
आज हम लोग फिर से आए हैं खेत घूमने दोस्तों। देखिए, ये देखो, उस दिन हम लहसुन में पानी लगा गए थे और ये देखिए हमारा लहसुन बड़ा बड़ा सा हो गया है। थोड़े दिनों में ये तैयार हो जाएगा। अभी हम आपको पूरा खेत घुमाएंगे।
पूरे खेत में हमने सागवान के पौधे लगाए हुए हैं और जगह-जगह पर हमने लहसुन, मटर, प्याज, छोटी-छोटी सी चीज़ें बो रखी हैं, क्यारियां बना बना के। तो देखिए हमारे सागवान के पेड़ों में कीड़े लग गए हैं। आप लोग देख सकते हैं कैसे पत्ते इसके मुरझा रहे हैं, पत्ते खराब हो गए हैं। कोहरे की वजह से भी हमारे पौधे खराब हो चुके थे। अब इस टाइम इसमें कीड़ा लगा हुआ है। आप लोग देख सकते हैं कि पत्ते पूरी तरह से खराब हो रखे हैं। ऐसा लग रहा है कि सारे पत्ते मर चुके हैं। इसमें दवा डालने की ज़रूरत है और इसकी थोड़ा साफ सफाई भी करवानी है। तो देखिए मजदूर भी हमारे खेत में पड़े हुए हैं। धीरे-धीरे से इस खेत की सफाई होगी। बड़ा खेत है तो इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा दोस्तों। वो देखिए आप देख रहे होंगे मजदूर पड़े हुए हैं, काम कर रहे हैं अपना। सारी घास ये लोग साफ कर रहे हैं और पौधे हमारे काफ़ी बड़े हो चुके हैं और इसमें डालें भी निकल आई हैं। तो ये सारी जो डालें निकली हुई हैं इनको छांटना है, इनको काट देंगे तो ये सारे पौधे ऊपर की तरफ चले जाएंगे और बढ़ने शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले तो इसमें दवा डालनी है। दवाई का काम हमको बहुत जल्दी करवाना है, नहीं तो ये सारे पौधे खराब हो जाएंगे। बहुत देख रेख के बाद ये पौधे इतने बड़े हुए थे। हम लोग लगभग दो महीना खेत नहीं आ पाए हैं, उसी बीच ये हमारे पौधे बेकार हो गए हैं, कीड़े लग गए हैं, हमको पता नहीं था। अब हम आए हैं तो अब हम इसकी देख रेख अच्छे से करेंगे, तभी ये हमारे पौधे चल पाएंगे। आप लोग देख सकते होंगे कितना खर हो गया है हमारे खेत में, कितना जंगल खड़ा है। जंगल की वजह से भी ये पौधे रुक रहे हैं, बढ़ नहीं पा रहे हैं। आयुष्मान भी आए हैं हमारे साथ, इनके पापा भी आए हुए हैं, हम सब लोग आए हुए हैं, आज घूम रहे हैं। आपको हम पूरा खेत दिखाएंगे, पूरा घुमाएंगे दोस्तों। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। देख सकते हैं आप, वो देखिए सामने नीम का पेड़ लगा हुआ है। अभी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं हुआ है पेड़, छोटा ही है, लेकिन ये धीरे-धीरे से बड़ा हो जाएगा।
बहुत दिनों के बाद आते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है खेत में। ये बहुत सारा खर है जो बड़ी बड़ी आपको घास दिखाई दे रही है, ये हमने बोए नहीं है, ये अपने आप सब निकला हुआ है, इसको सब कटवाना पड़ेगा, दवाई भी डालनी पड़ेगी दोस्तों।
खर को ख़त्म करने वाली भी दवाई आती है, इसका भी छिड़काव हमें करना होगा, नहीं तो खर के आगे हमारा सारा पौधा खराब हो जाएगा, बेकार हो जाएगा बिल्कुल। अब हम थोड़ा सा अंदर का देख लेते हैं, अंदर भी खोल के देख लेते हैं। देखिए हमने गेट खोल दिया है और यहाँ पर हम अभी थोड़ा पानी का काम करेंगे क्योंकि हमें पानी भी चाहिए होगा। और जो बाकी के पौधे हैं उनमें पानी की सिंचाई करनी है तो अभी हम समरसेबल चलाएंगे। अंदर आ चुके हैं हम, देखिए यहाँ पर भी बड़े-बड़े पौधे लगे हुए हैं। हवा अच्छी से चल रही है तो बहुत ठंडा लग रहा है और काफ़ी आनंद भी आ रहा है दोस्तों। यहाँ कभी-कभी यहाँ आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, पूरा दिन मन करता है कि यहीं रुकें, शाम तक घर जाएं। यहाँ घूमना टहलना, यहाँ पे बहुत सारी धनिया भी लगी हुई है, धनिया में अब फूल भी आ चुके हैं। अभी हम आपको पूरा दिखाएंगे, धनिया के पौधे दिखाएंगे, टमाटर के पौधे दिखाएंगे दोस्तों। टमाटर भी लगे हुए हैं। यहाँ कोई नहीं रहता है, यहाँ ताला ही पड़ा रहता है। और यहाँ पर चने का भी खेत है, हम अभी चने भी खाने जाएंगे, आप सबको दिखाएंगे। ये देखिए सरसों है, सरसों को झाड़ लिया गया है, निकाल लिया गया है। और ये सरसों का पूरा पौधा है, सूखा सूखा जो ढेर लगा हुआ है। और ये देखिए चने भी तैयार हो गए हैं। एक हफ्ते में ये बढ़िया से तैयार हो जाएंगे, बिल्कुल खाने वाले हो जाएंगे। अभी ये छोटे हैं, अभी खाने वाले नहीं हुए हैं। अगली वीडियो में मैंने आपको दिखाया था, तब हम इसका साग खाने के लिए आए थे। अब अब देखिए इसमें फूल भी आ चुके हैं, लेकिन अभी थोड़ा बहुत साग भी है यहाँ पर। कुछ पौधे ऐसे हैं जिसमें फल नहीं आए हैं, छोटे हैं पौधे, तो हम थोड़ा सा साग भी यहाँ पर खाएंगे। बहुत आनंद आ रहा है दोस्तों। चारों तरफ से बाउंड्री है यहाँ पर और लॉक लगा रहता है गेट में, तो अंदर कोई नहीं आ पाता है। ये देखिए धनिया है, धनिया में फूल आ गए हैं और ये धनिया भी निकलने वाली है। कुछ दिनों में ये धनिया पूरी तरह से सूख जाएगी। इसकी हम सब्जी बनाते हैं इसको पीस के। दोस्तों ये वही धनिया है, तो ये हमने खेत में उगाई है और इसमें अब धनिया लग भी चुकी है, पूरी तरह से ये धनिया तैयार है।
आशा है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लग रही होगी। तो ये देखिए, ये हमारा इंजन लगा हुआ है, यहीं से हम खेत में पानी लगाते हैं। ये सारे पाइप रखे हुए हैं यहाँ पर, और ये सारा हमारा थोड़ा कूड़ा कबाड़ा है, लकड़ी वगैरह रखी हुई है, खाद वाद भी हम यहीं रखते हैं। यहीं पर रख के लॉक कर देते हैं, लॉक लगा देते हैं। जो भी औजारें हैं हमारी, कुदाल फरवा वगैरह, वो सब यहीं रखा रहता है। तो अभी समरसेबल चलेगा तो धनिया में भी पानी लगाया जाएगा और लहसुन वगैरह में भी हम पानी लगा देंगे। सागवान के पौधों को भी पानी चाहिए इस टाइम, तो उसके लिए भी हम पानी खोल देंगे और हमारे पूरे खेत में पानी लग जाएगा। ये समरसेबल चलता रहेगा। कभी-कभी तो ऐसा हो जाता है कि ये रात दिन चलता ही रहता है और खेत आराम से होता रहता है, सिंचाई होती रहती है खेत की। इस समय इंजन नहीं चल पाता है, कुछ खराबी है इंजन में तो इंजन नहीं चल रहा है, समरसेबल से ही सारे काम हो रहे हैं। आज हम आ गए हैं तो गाड़ी की भी धुलाई कर लेंगे अभी। यहाँ का रास्ता बहुत ज़्यादा टेढ़ा मेढ़ा है, रास्ता खराब है, गाड़ी भी हमारी गंदी हो गई थी, तो आज हम गाड़ी की धुलाई भी कर लेंगे दोस्तों।
आयुष्मान हमारे जब से आते हैं खेत पर वो मस्ती ही करते रहते हैं, उनका तो पता ही नहीं रहता कि वो कहाँ हैं, कभी इधर कभी उधर, वो पूरे खेत में इसी तरह से दौड़ते भागते रहते हैं। तो हमारी गाड़ी की धुलाई शुरू हो चुकी है, गाड़ी हमारी अच्छे से साफ़ हो जाएगी। कई दिनों से गाड़ी भी नहीं साफ़ हुई थी फ्रेंड्स। गाड़ी की धुलाई हो चुकी है और अब हम धनिया में पाइप छोड़ देंगे तो धनिया हमारी पूरी तरह से सींच जाएगी, क्योंकि इसको भी पानी की ज़रूरत है। बहुत दिनों से धनिया में पानी नहीं लगाया गया है, तो आज ये धनिया भी हमारी सींच जाएगी। और उसके बाद इसके जो फल आए हुए हैं, छोटे-छोटे से जो धनिया के दाने दिखाई दे रहे हैं, ये बड़े-बड़े से हो जाएंगे। इस तरह से हमारी धनिया की भी सिंचाई हो गई है आज, और हमारे खेत की भी सिंचाई हो जाएगी। हमें जो सागवान के पौधों की सिंचाई करनी थी वो भी हो जाएगी। अब आयुष्मान अपने खेल में लग गए हैं, इनको पानी देख के बहुत ही ज़्यादा मस्ती आ रही है। ये पानी के साथ खेल कर रहे हैं तो इनके पापा इनको डांट रहे हैं, गुस्सा हो रहे हैं, बोल रहे हैं कि पानी ना खेलो, इनको मना किया जा रहा है पानी खेलने से, और ये मानते नहीं हैं, अपने सिवा किसी की सुनते नहीं हैं। धनिया की हमारी सिंचाई हो जा रही है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि धनिया हमारी सिंचने वाली थी और हम नहीं आ पा रहे थे तो आज हमारे आने की वजह से हमारे पौधों को पानी मिल गया है। लेकिन अब हम सोचते हैं कि बीच बीच में हम पाँच छः दिनों के बीच में हम खेत आते जाते रहेंगे, नहीं तो ये पौधे हमारे ख़राब हो जाएँगे। इनको पानी की ज़रूरत रहती है तो इनको पानी नहीं मिल पाता है और ये मुरझा जाते हैं, पौधे बेकार हो जाते हैं। यहाँ पर छोटे छोटे से बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं दोस्तों जो खाने वाली हैं, जैसे कि मकोइया आपने शायद खाई होंगी, मकोइया भी यहाँ बहुत सारी हैं। काली काली सी मकोइया लगी हुई हैं जगह जगह पे। ये मकोइया मुझे बहुत पसंद है दोस्तों, खट्टी मीठी सी लगती हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो हम ढूंढ ढूंढ के खेतों में मकोइया ही खाते रहते हैं। बहुत दिनों के बाद हमको मकोइया खाने को मिली है, तो इसीलिए हम मौका नहीं जाने देते हैं दोस्तों। तो ये काली काली सी मकोइया हैं जो सब पक्की पक्की सी यहाँ पर लगी हुई हैं। अब हम आपको टमाटर भी दिखा देते हैं। तो देखिए हमारे खेत में टमाटर भी लगे हुए हैं। तो देखिए अभी पके नहीं हैं, कच्चे टमाटर हैं छोटे छोटे से, और ये धीरे धीरे पक जाएँगे। जब इसको अच्छे से पानी मिलेगा, देख रेख अच्छी सी हो जाएगी, तभी ये तैयार होंगे। तो अब हमको इनकी देख रेख करनी है। यहाँ का मौसम बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों, देख के तो इतना अच्छा लग रहा है, इतना आनंद आ रहा है कि यहीं पूरा दिन हम लोग रुक जाएं।
आज संडे का दिन है और हम लोग सुबह ग्यारह बजे खेत पे आ गए थे और अब बज रहे हैं तीन, तो हम लोग तीन तो यहीं बजा दिए हैं। और शाम को छः बजे तक अभी हमारा रुकने का प्लान है। हम छः बजे तक यहाँ रुकेंगे क्योंकि खेत में मजदूर भी लगे हुए हैं, इसीलिए आज जल्दी नहीं जाएंगे, थोड़ी देर तक हम यहीं पर रुकेंगे। हमारे रुकने की वजह से हमारे खेत के काफ़ी काम हो जाएंगे और हमारी टेंशन भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि पौधे हमारे ख़राब हो रहे हैं, इसकी हमें बहुत ज़्यादा टेंशन रहती है। हम यही सोचते हैं कि जल्दी से हमारे पौधे तैयार हो जाएं। हमारे खेत में मटर भी तैयार होने वाले हैं दोस्तों, मटर बहुत जल्दी पकने वाले हैं और अभी हम आपको मटर भी दिखाएंगे। छोटे-छोटे से जो देसी मटर होते हैं हमने वो लगाए थे, वही हमारे मटर अभी तक सेफ बचे हैं और जो बाकी के मटर थे वो सारे ख़राब हो चुके हैं। हमारे खेत में गाय चली आई थी किसी दिन और गाय ने सारे मटर को चर लिया है।
गेट हमारा खुला रह गया था, हमको पता नहीं था और गाय आ गई अचानक से और अंदर आते ही उसने हमारा सारा मटर चट कर लिया दोस्तों। तो जो हमारा देसी मटर था वही बचा है और जो आजकल चल रहा है मटर सब्जी वाला वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। सिर्फ दाल वाला मटर ही हमारे पास बचा है, जिसको हम देसी मटर भी कहते हैं।
धनिया की सिंचाई हो चुकी है और अब हम लहसुन में पाइप डाल देंगे तो लहसुन की भी सिंचाई हो जाएगी और हमारे सागवान के पौधों में भी पानी पहुंच जाएगा, तो उन पौधों में भी जान आ जाएगी। तो अब हम जल्दी से समरसेबल ऑन कर देते हैं और हमारे लहसुन में भी पानी भर जाएगा। मटर भी हमारी अच्छे से सिंच जाएगी। आप लोग देख सकते हैं छोटे-छोटे से आपको फूल दिखाई दे रहे हैं, ये मटर के फूल हैं, ये मटर के पौधे हैं और इनमें छोटे-छोटे से मटर भी लगे हुए हैं, अभी मजबूत नहीं हुए हैं। एक हफ्ते में यह मटर भी तैयार हो जाएगा, धनिया भी तैयार हो जाएगी और चने भी तैयार हो जाएंगे। तो एक हफ्ते के बाद सब कुछ हमारे खेत पे तैयार हो जाएगा। एक हफ्ते के बाद हम फिर आपको दिखाएंगे जो हमारे मटर चने तैयार होंगे तो हम आपको पूरा दिखाएंगे। ये देखिए हमारा मटर है, तो ये देसी मटर है, ये इसी तरह से लंबा लंबा होता है, बड़ा बड़ा सा, और इसमें छोटी छोटी सी फलियां लगती हैं। इसकी फलियां बहुत बड़ी नहीं होती हैं, बिल्कुल छोटी छोटी सी फलियां होती हैं। तो कुछ फलियां इसमें जो है लगी थी वो मजबूत हो गई थी तो हमने तोड़ ली हैं। ये खाने में भी थोड़ा कड़वी कड़वी सी लगती हैं।